दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एफ I legacy form के बारे में। दोस्तों, जैसा हमने पहले भी इसके बारे आपको बताया था कि आप किस तरह से एक्स्ट्रा इनकम कर सकते हैं कस्टमर की नॉन सी के वाई सी करके और बैंक को लेगेसी फॉर्म सबमिट करके, लेकिन उस समय नॉन सी के वाई सी करने के दस रुपये और लेगेसी फॉर्म कंप्लीट करा के ब्रांच में सबमिट करने के भी दस रुपये सी एस पी को दिए जा रहे थे। लेकिन अभी बैंक ने उसको बढ़ाकर पच्चीस रुपये कर दिया है और नॉन सी के वाई सी अपने सिस्टम से करने के भी पच्चीस रुपये कर दिए हैं। यानी कि अब आप एक फॉर्म कलेक्ट करके पचास रुपए के करीब एक्स्ट्रा इनकम कर सकते हैं। लेकिन पहले बैंक के द्वारा आपको एक लिस्ट दी गई थी जिससे आपको कस्टमर को कॉल करके बुलाना पड़ता था। लेकिन अभी बैंक ने इसको थोड़ा आसान करने के ऐसे कस्टमर जिनकी नॉन केवाईसी पेंडिंग है, उनके मोबाइल नंबर पर इस तरह के मैसेज किया जा रहा है ताकि कस्टमर खुद से आपके पास आकर अपनी नॉन सी के वाई सी करा सके और लेगेसी फॉर्म कंप्लीट करके दे सके। नॉन सी के वाई सी करने के लिए आपको S B I other service में जाकर E K Y C for non C K Y C customer में जाना है और यहाँ कस्टमर का सी I F number डालकर फिंगर लगवानी है और कस्टमर की नॉन सी के वाई सी हो जाएगी। और उसके बाद कस्टमर कर अकाउंट ओपनिंग फॉर्म निकालकर और कस्टमर के आधार और पैन की कॉपी लगाकर और साइन कराकर आपको ब्रांच में देने हैं। आप इस तरह से पचास रुपए तक एक्स्ट्रा इनकम कर सकते हो। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें।